दिल्ली की पटियला हाउस कोट ने IRCTC टेंडर घोटाले के केस में बहार के पूरो मुख्य मंत्रे लालू प्रशाद यादव, उनके पतने राबडी देवी और बेटे तेजस्वी यादव समेत अन्य आरोप्यों को जमानत दे दी है इनके खिलाफ, CBI और ED ने IRCTC से जुड़े मामले में मुकेज में दर्श कराये थे, जिनमें उनके उपर मनी लॉंडरिंग का आरोप लगा था आजेडिय धक्ष लालू और उनके परिवार के सदस्यों के अलावा, पूर केंद्रिय मंत्रे, प्रेमचंद गुपता और उनकी पतनी सरला गुपता, IRCTC के ततकालीन प्रबंध निदेशक, बीके अगरवाल और ततकालीन निदेशक, राके सकसेना भी इस मामले में आरोप पूले में कारवाई की मांग को लेकर राजधानी पटना के एतिहासि गांधी मैदान में धरना दिया, इस दौरान तेश प्रताप के साथ उनके समर्थक भी मौझूद रहें और वो जमकर नारे बाजी भी करते हुए नजर आएं, धरने पर बैटी तेश प्रताप ने कहा क इचात्र रिंधाओं की पिटाई में शामिल लोगों को पोलिस ततकाल गिरफतार करें, उन्होंने कहा कि पोलिस आरूपी को जल्द गिरफतार करें, नहीं तो पूरे बिहार में अंदोलन होगा IRCTC की वेबसाइट से नीजी आईडी पर मिलते जूलते नाम से फर्जी टिकट बनाने वाले एक बड़े गिरो का रेल पुलिस ने भढ़ना फोड किया है दिल्ली से आई IRCTC और पटना जंक्षन आर्पीएफ पोश्ट की टीम ने पटना जंक्षन के पास इस्थित पूजा ट्रेवल्स में छापे मारी की इस दौरान 4,36,352 रुपए के 98 एटिकट, 52,000 कैश, एक कम्प्यूटर, एक प्रिंटर और 3 मोबाइल जब्त किये गए साल 2017-18 के बीच इस एजेंसी ने 85,90,960 रुपए मूल लिके 3,085 टिकट बेचे हैं धद्यबाजों ने होली और समर वेकेशन के लिए टिकट काट कर अपने पास रख लिया था पुलिस ने ट्रेवल्स के दो स्टाफ पंकज कुमार गुपता और चेंदन कुमार को गिरफतार कर लिया है जबकि संचालक मनुच कुमार अभी भी फरार बताया जा रहा है प्रदेश में कुछ क्रिशी फीडरों में भी इसे लगाया गया है पटना में लुटेरे तांड़ों कर रहे हैं बिहार की राजधानी पटना में लुटेरों ने लाखु की लूट को अंजाम दिया अब इस मामले में पटना पुलिस एक्शन के मूड में है पटना एसेसपी गरीमा मलिक ने सीए के घर में हुए लूट मामले में एसाइटी का गठन कर दिया है लुटेरों को नहीं छोडने का आदेश दिये गए हैं सिटी एसपी के नेतरित्तु में एसेसपी ने स्टीम गठित की है अब ये टीम इस मामले में जुड़े हर एंगल को खंगा लेगी अपराधियों ने राजधानी में मशूर सीए अशीश हलदर के घर पर लूट पाट की घटना को अंजाम दिया था जानकारी के मुताविक चार की संख्या में आये नकाया पोश्ट अपराधियों ने सीए के घर से 3 लाख रुपे कैश, 20 लाख के जिवराद और लाइसेंसी रिवल्वर लूट ले गए थे